नमस्कार में हूं मैया सुरेविंशी स्वागत आपका अबाएस् फूड में तो आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन अंगारा डू आ पंतना आ। परिंद। किस तरह से बनाते हैं होटिल में रेस्टोरैनें में तो उसकी लीए देखे मेरी रेसिपी अप्याख इसी डालके हम इसे मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से चम्मत सी से मिक्स कर लें पानी नहीं डाला है हमने इसमें जो वॉश किया हुआ है इसलिए थोड़ा मॉइस्चर इसमें रहेगा अब इसे गैस को हमने हॉल कर दिया है पानी आट्टरने की भी जरुबत नहीं है तो अब कवर कर लेंगी इसे लगब पांच म अच्छी तरह से स्टीम हो रहा है अब इसे बन कर देते हैं ढगकर ही हम रखेंगे फिर हम इसे मेरिनेट करेंगे अब यहां पे हम जल्डी से मसाली भी देख लेते हैं तो यह प्यास है बड़ा इसे फ्राइब कर लिया है तेल में अच्छी तरह से टमाटर एक बड़ा काली मिर्च, लोंग, स्टार अनिस, कसूरी मिति, और दही लेना है एक बड़ी कटोरी तो सबसे पहले जब ओनियन हम फ्राइ कर लें उसके बाद उसी कड़ाय में हमें थोड़ा सा टोमाटो को भी टोस्ट कर लेना है किस तरह से करना में दिखा तो इसी कड़ाय में थोड़ा करना में तामाटो को घुनना इसलिए है जिससे किसका पच्छा पन खट जाए फोड़ा सा नमख यूज करेंगे तो हमाटो थोड़े पकले लगे है और अभ गरम मसाला डाल दीए कि अधिया पाउडर जोड़ा मसाला जोसे यह थोड़ा अच्छी तरह की पगजाएं इसकी हमें पेस्ट तयार करना है अभाग इसमें यह दन्या पाउडर और यह मिर्च पाउडर डाल देते हैं फटा फट से चलाएंगे फ्लीम को मीडियम ही रखना है मीडियम से कम भी हम र इसमें इसकी पाउडर के साथ डाला है जिससे की मसाले जलेना अबस हलका सा यह बुन चुके हैं हम कैस को बन कर लेंगे तो बीए दिखें जार में मैंने यह मसाला डाल दिया है थोड़ा सा पानी एक करेंगे और इसी में अब यह भी हम डाल देंगे तली हुए इन सबके पेश्ट में बना लेनी है तो यह देखे एक दम बढ़िया सा मसाले का करण अब मेरा हाथ चुका है अब मैरिनेट करेंगे तो यह देखिए चिकन भी हमारा अच्छी तरह के स्टीम हो चुका है इसमें मैरिनेशन काफी अच्छी तरह से अच्छी लेगा और जो इसे अच्छी तरह से मिक्स करना दही डालने के बाद यह अध्रक लासुन की पेस्ट है इसे भी हम डाड लेंगे अब बाकी बची हुई हल्दी लगबग एक चमच हल्दी गरम मसाला को सूरी मेथी और यह जो मसाला हमने बनाया हुआ था तो सारा मसाला दिरे-दिरे करके एट करेंगे तो यह दिखें मेरिनेशन हमारा बहुत अच्छी तरह से तयार है अब हम इसे दो या तीन गंडे रखने के ज़रूद बिल्कुल भी नहीं है अब हम इसे केवल 15 मिनिट या फिर 10 मिनिट पर आप इसे कवर करके रख दीजिए इस तरह से बस फिर यह बनाने के लिए तयार है तो यह दिखें दस मिनिट में यह काफी चाहर से मेरिनेट हो चुका है मैंने इसे दूसरी बढ़तन में ट्रांसफर कर दिया है अब गैस क्य famously कर देना है कुँकि हमें इस में ज़्यक कई डालना है अ अब आरामसी चिकन डालना है कि यह वड़े नहां थे को अब है कि हुआ है е तो यह दिखे अच्छी तरह से सब कुछ डाल दिया है नमक भी आइट कर देंगे टेस्ट कर लिए नमक किक बाप इसे तोड़ा लेंगे इसे तोड़ा लेंगे इसे हम और बस अब इसे कवर कर लेना है मीडियम फ्लेम पर लगबग 10-15 मिनिट बीच बीच में चेक करते रहें अच्छी तरह से इसमें उबाल आ चुका है अब हम इसमें यह हरादनिया डाल देंगे अब हम इसे कवर करके गैस बन कर देंगे और स्मोक की तयारी करेंगे अब इसमोक के लिए हमें एक कटोरी में कोईला रख देना है और उस पर यह घी डालेंगे जैसे ही दुवा होने लगे जल्दी से से कवर कर लेना है और इसकी जो स्पेसी से भी कम कवर कर लेंगे ताकि दुवा बाहर ना जाए इस तरह से हमें इससे 5-10 मिनिट तक रखना पड़ेगा पांच मिनिट के बाद हम इससे निकाल लेंगे अब हमारा चिकन सर्व करने के लिए तयार है तो यह हमारा चिकन अंगारा बनके तयार है रेसिपि अगर आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और मेरा यह वीडियो दिखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद झाल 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 झाल